सईनिक तरआश महसबा में पयमोदी का थिया सिक भाषा और भिना नामनी पाकिस्तान पर भोला हमला कहा विश्व के सामने आतंगबाद और उगरिवाद का खत्रा प्येम मोदी का पाक पर रित करारावार कहा जो आतंगवाद का टूल के तौट पर इस्तेमाल कर रहे हैं उनको भी खत्रा यूएन महासभा में प्येम मोदी ने आतंगवाद पर दुनिया को किया अलर्ज कहा हर हाल में रोकना ही होगा आतंगवाद अफगानिस्तान के मुद्धे पर पियेम मोदी के बोल हमलों के लिए ना हो अफगानिस्तान की धर्ती का इस्तेमान पिम मोधी ने अफगानिस्टान के लोगों की मदद की अपील की कहा अफगानिस्तान में महिलाओं और बच्चों को मदद की जरूरत अल्पसंख्यों को की भी करनी होगी रक्षा यूएन की भूमिगा पर पीएम मोदी का निशाना कहा आज यूएन के तौर तरीकों पर उठ रहे हैं सवाल संयुक्त राष्ट को खुद को सुधार ना होगा पियम मोदी ने चीन के विस्तारवाद पर भी साधा निशाना कहा दुनिया को विस्तारवाद के खलाब उठानी होगी आवाज बढ़ रहा एक अठरपंत का हट्राइब साइवत राष्ट महासभा में पियम मोदी ने कोरोना से मरने वालों को दीश्रधांचली कहा देर साल से दुनिया कोरोना महमारी से पीड़ सेंक्तिराष्ट महासबा में प्याम मोधी का बड़ा बयान मैं ऐसे देश का प्रतिन दिद्द करता हूँ जो लोकतंत्र की जननी है बारती लोकतंत्र की परंपरा हजार उस साल पुराई सेंक्तिराष्ट महासबा के मंच पर पहुशने से पहले प्याम मोधी ने मंचासिन अधिकारियों को जुकर किया अभिवादन विश्व मंच से गूजा भारत का संदेश प्याम मोधी का चार दिवसी अमेरिकी दौरा खत्म स्वदेश वापसी के लिए भरीउडा प्याम मोधी को अमेरिका में गिफ्ट के रूप में मिली 157 कलाकृती और मूर्तियां चोरी या तसकरी के रूप में भारत से अमेरिका गई थी कलाकृतियां और मूर्तियां पेशल 157 के साथ देश रवाना हुए प्याम मोधी यूएन में भारत को स्थाई सीट दिलाने के अमेरिका ने फिर उठाई आवाज जो बाइडन ने कहा स्थाई सीट के लिए कौर्ट भागिदारों और कई अन्य देशों ने भी जताई सेहमती यूएन सी सदस्ता पर विदेश और मंत्राले का बड़ा बयान कहा कि भारत को यूएन सी में स्थाई सदस्ता मिले बाइडन भी चाते हैं कि भारत को स्थाई सीट मिले न्यूयोक में यूएंग मुख्याले के बाहर पीम मोदी ने भारते समुदाय की लोगों से मुलाकात की पीम ने लोगों के पास जाकर हाथ मिलाया पीम मोदी से मिलने के लिए दिखा लोगों का क्रेस लोगों ने भीड में ही पीम के साथ खिचवाई सेल्पी न्यूयोक में पीम मोदी के समर्थकों ने लगाए मोदी मोदी के नारे भीड को काबू में करने के लिए सुरक्षा कर्वियों को करनी पड़ी मश्रक्त नियोक में पियम मोधी के होटल के बाहर देखिए उनके समर्थकों के भीड कुछ ज़ात के गौरफ का बैनर लेकर खड़े थे पियम मोधी के समर्थक पियम मोधी के भाशन की तारीष की बोले पियम ने दुनिया का ध्यान आतंगवाद पर खीचा पियम ने भारत का पक्ष मजबूती से रखा तालिबान ने इम्रान खान को बताया सेना के कट्पुतले कहा अफगानिस्तान मामलों से दूर रहे पियम मोधी आज करेंगे मन की बाद सुबह 11 बजे मन की बाद के जरे देशवासें से पियम मोधी करेंगे समबाद अमिश्या के देख्ष्टों में अक्सिल बाद पर आज पैटक नक्सिल प्रिभावीत राज्यों के मुक्य मंत्रियों के साथ प्रीटे पंचाब में आज होगा मंत्री मंदल विस्तार शाम साड़े चार बजे मंत्री मंदल विस्तार तूत्रों के मुताबिकर कई नहीं चेहरों को मल सकती है जगा चन्ने कैबिनेट में सद्दू के करीबियों को मिलेगी जगा श्रीनगर में आज आईएफ का एर शोड डल लेक पर दहाडेंगे भारते वायू सेना के विमान चिनुक सुखोई मिग 21 जैसे जाबाज फाइटर प्लेन लेंगे हिस्ता जमु कश्मीर के पुर्वसियम फारुक अब्दुला का बड़ा बयां कहा देश को बचावने के लिए बनाना होगा धर ट्रंट कहा अमारिका चीन पाकिस्तान से ज़्यादा धर्म की लडाई कर दो जमु कश्मीर में बड़ी आतं के साज़ुष नाकाम पुकवाड़ा में सर्च ऑपरेशन के दोरां सुरक्षा बलो ने बरामत किया ग्रेंट महंत नरेंदुगरी की मौत मामले में एहमदेनाद जेल में बंद आनंदुगरी, आध्या प्रसाथ तिवारी और संदीप तिवारी से पूछता है राजिस्तान के बैग ने नरेंदुगरी की मौत में जोड़ा नया एंगल घटासल पर मिला अलवर की मिठाई शॉप का बात कई सवालों की होगी परता है जल्ब होगा खाड़ा परिशत के नई अध्यक्ष का चुना महेंतु नरेंदुगरी की मौत की बात चुने जाएंगे नए अध्यक्ष सभी संतु की सहमती से होगा नए अध्यक्ष का चुना प्रियागराज में महेंते बलवीर गिरी से CBI टीम नेकी पूश्टाच लगबग एक गंटे तक चली पूश्टा सूत्रों के मताबिक CBI नी ली घट्ना करम के बारे में जानकारी लगनों में आज बीजेपी किसान मोचा का भव्वे सम्मेलन सूत्रों के मताबिक गन्ना मुनलियों को बढ़ाने का किया जा सकता ऐलान सम्मेलन में श्रामिल होंगे C.M. योगी UPK प्रताफगर में मार्पिट मामले में कार्यवाई कॉंगरस प्रमोतिवारी और विदायक अराधिना मिश्ट्रा समेथ कई पर केस 27 नामज़द और 50 अग्याद पर एफ़ाई UPK प्रताफगर में शनिवार को बढ़े थे कॉंग्रस और बीचिपी समर्थक प्रमोतिवारी और बीचिपी सांसा संगम लाल गुपता के समर्थकों के बीच मार्पिट आज कानफूर में जनसभा को करेंगे संबोधित OVC दोपहर 12 पचे जनसभा में OVC का संबोध है UP की प्रियाकराच में OVC का बीचेपी पर हमला कहा मुस्लिमों पर हमला कर डरा रही बीचेपी मुझे को वोट कटवा कहने वाले कर रहे हैं सियासी के WC ने का कि जिस समाज का नेता होता है उसे समाज की सुनी जाती है सभी ने अपने पने समाज का नेता चुन रखा है लेकिन U.P में मुस्लिमों का कोई निता नहीं है यूपी की प्रियाग्राच में उवैसी का हला गोल कहा ना मोदी ना योगी से ड़ना है ना खिलेश और ना ही कॉंग्रेस से ड़ना है यहीं पैगाम मैं देने आया तालिबानी फर्मान का अर्शद मद्दी ने क्या समरतन, अर्शद मद्दी ने लड़का लड़की के साथ में ना पढ़ने की तालिबानी फर्मान का क्या समरतन यूपी के बारबंकी में बेखाउफ बतमाश दबंगों ने साधूं पर लाठी डंडों से किया हमला दबंग खुले आम लेरा रहे हतियार दबंगों की मात पीट में पुजारी समेट तीनस साधू गंबी रुपसे वे खायर जालों को उस दिल अस्पतार में भरती कराए गया जातिव जंगर्णा को लेकर बिहार एंडिये में रार बीजेपी बता रहे लुकसान तो जेडियू बता रहे फायदे हम और वी आईपी जेडियू के साथ